आओ लौट चले गांव की ओर प्रकृति की ओर। GaonVani स्टूडियो के रविवार विशेष कार्यक्रम में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। और आज हमारे साथ बानसूर गौरव रत्न अवार्ड से सम्मानित और बानसूर में साहित्य को एक अच्छे पायदान पर पहुंचाने के लिए एक अहम योगदान कर रही ऐसी शख्सियत से आपको हम अपने गांव वाणी स्टूडियो के रविवार विशेष कार्यक्रम में आप लोगों को जोड़ रहे हैं मोहनलाल मौर्य जी से, जो हमारे बानसूर के चतरपुरा से हैं। सर, आपका स्वागत है हमारे गांव वाणी स्टूडियो में। नमस्कार सर। तो
धन्यवाद सर। सबसे पहले तो मैं आपको और आपकी टीम को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि आप प्रकृति से जुड़े हो और प्रकृति को लेकर आप इतना बेहतरीन कार्य कर रहे हो जिनका शब्दों के ज़रिए बयां करना मुश्किल है। मैं सभी को बताना चाहूँगा कि आज मैं युवा जागृति संस्थान की ओर से श्रीमान गोकुल जी सैनी और इनकी टीम के साथ गांव वाणी स्टूडियो के कार्यक्रम, जो रविवार को एक कार्यक्रम होता है, इनको आओ लौट चले गांव की ओर प्रकृति की ओर की मुहिम के साथ जुड़ने का आज मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ। इस दौरान मैंने सरिस्का भ्रमण और उदयनाथ के यहाँ इनके साथ इनके द्वारा जो कार्य किए गए हैं वो देखे। मैं कैमरामैन से भी निवेदन करूँगा, जो पीछे आप मेरे देख रहे हो बैकग्राउंड में, ये युवा जागृति संस्थान के द्वारा लगाए गए पौधे हैं और इनकी ग्रोथ देखकर आप अच्छी तरह से देख सकते हो कि कितनी अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। ये देखो आप इनकी लंबाई देखिए और इनकी ये टी गार्ड देखिए, बहुत ही शानदार ये जो दृश्य युवा जागृति संस्थान द्वारा किया गया है और इतना अच्छा लग रहा है, आप खुद भी इसको आप देख सकते हो। और मैं ये कहना चाहूँगा कि युवा जागृति संस्थान वाकई में धरातल पे कार्य कर रही है कि बहुत से आप संस्थान देखे होंगे जो हवाई बाजी ज़्यादा करते हैं, लेकिन उनका धरातल पे कोई कार्य नहीं है। आप खुद ये देख सकते हो वीडियो के माध्यम से, बिल्कुल ये शुद्ध सच्चाई वाली बात है कि यहाँ बिल्कुल इनको देखो धरातल पे इनका कार्य दिख रहा है और इनके द्वारा जो भी कार्य किए जाते हैं, चाहे वो शिक्षा के लेकर हो, प्रकृति के लेकर हो, महिलाओं के लेकर हो, बालिकाओं के लिए लेकर हो, कोई भी कार्य देल को, ये इनके कार्य की एक अलग ही पहचान है, एक अलग ही तरीके करने का एक अनूठा कार्य जो कर रहा है युवा जागृति संस्थान, वो बल्कि सराहनीय नहीं बल्कि बहुत ही प्रणमीय है। और मैं तो ये कहना चाहूँगा कि युवा जागृति ने वो करके दिखाया है जो शायद ही हमारे इस एरिए में किसी ने नहीं करके दिखाया है, विशेष तौर से प्रकृति को लेकर, क्योंकि प्रकृति आज जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है उससे हम सब अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं कि प्रकृति के साथ हम लोग कितना छेड़छाड़ कर रहे हैं और उसका खामियाजा भी हम लोग भुगत रहे हैं। तो हम सबको ये पहल भी कर रहे हैं और हम भी ये चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रकृति से जुड़ा जाए और प्रकृति के लिए ज़्यादा भी नहीं तो कम से कम व्यक्ति को अपने जैसे विशेष उत्सव आते हैं, जैसे किसी के जन्म उत्सव पे या जन्मदिन पे या सालगिरह पे और भी ऐसी मूवमेंट्स होती हैं, उन पे अपन को एक पौधा अवश्य रोपण करना चाहिए, जिससे कि और यहाँ देख रहे होंगे आप कि जो ये वट वृक्ष लगाए गए हैं, ये देखो सारे, तो ये एक ऐसा पौधा है कि हज़ारों साल तक रहता है और इसकी मतलब बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन रहते हैं। कोरोना काल में आपने देखा होगा कि बहुत से लोगों को ऑक्सीजन नहीं मिल रही थी और लोग मर रहे थे, तो उस समय हमारे को समझ आई थी कि प्रकृति के लिए कितना ज़रूरी है हमारे लिए प्रकृति। जब तक प्रकृति को हम बचाने के लिए नहीं सोचेंगे, उसके लिए प्रयास नहीं करेंगे, तो हम इसी तरह खामियाजा भुगतेंगे और आगे आने वाला जो समय है वो तो हमारे लिए बहुत ही घातक साबित होने वाला है, ऐसा वैज्ञानिकों ने भी कहा है और बहुत से स्रोत ऐसी चीज़ें हमारे को बताई जा रही है। अब आप इस बात से अच्छी तरह से वाकिफ होंगे कि सबसे ज़रूरी है पेड़ पौधे लगाना, क्योंकि पेड़ पौधे से ही सब कुछ संरक्षित है। इस मौसम में युवा जागृति एक और अच्छी पहल कर रही है और आपने इनके सोशल मीडिया अकाउंट्स पे भी देखा होगा कि परिंदे विथ सेल्फी, आज इन्होंने मेरे को भी पांच जो छोटे पक्षियां हैं, गोरिया वगैरह हैं, उनके लिए घोंसले दिए हैं और परिंदे लगा रहे हैं। ये एक इतना बेहतरीन कार्य है जो कि अपन शब्दों में बयान नहीं कर सकते। और ये जो छोटी छोटी पहल युवा जागृति कर रही है, उससे मतलब अपने आप ऐसे लगता है कि वाकई में एक बहुत शानदार कार्य किया जा रहा है इनके द्वारा। ये आप जो दो दृश्य देख रहे होंगे, ये देखो, ये सब युवा जागृति संस्थान बानसूर की ओर से किया गया है। इनकी जो टीम के जो डायरेक्टर महोदय हैं गोकुल जी, और उनके द्वारा किया गया है। तो ये एक अपने आप में एक अनूठी पहल है और एक बहुत ही बेहतरीन कार्य कर रहे हैं। इसके लिए मैं युवा जागृति संस्थान को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि आप जो कार्य कर रहे हो वो इस कार्य को इसी तरह करते रहें और भविष्य में इसी तरह हम जैसे लोगों को भी आमंत्रित करते रहे हैं कि जिससे कि हमें भी प्रकृति के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिले।
जैसा कि सर आपने बताया कि ये उदयनाथ जो धाम है, यहाँ पर आपने देख रहे हैं कि बहुत सारे बरगद के जो पेड़ यहाँ लगे हुए हैं। ये यहाँ महाराज जी की बहुत एक प्रेरणा और उनके द्वारा किया गया एक श्रेष्ठ कार्य है जो प्रकृति से बिल्कुल करीब से जुड़े हुए हैं। और उसी कड़ी में हमने और अपनी संस्था के जो वॉलंटियर्स हैं उनके माध्यम से यहाँ पिछले तीन वर्षों से हम सतत तरीके से जुड़े हुए हैं और हमने एक नवाचार किया और महाराज जी के आशीर्वाद से हमने यहाँ के आसपास के जो 19 गांव हैं उसमें पूरे वर्ष में जितनी भी बच्चियाँ जन्म लेती हैं उनका एक हम सर्वे हमारी टीम के माध्यम से करते हैं, जो हमारे यहाँ लेखराज जी और राजेंद्र जी हमारी टीम में जुड़े हुए हैं। और फिर हम जुलाई और अगस्त महीने में जब बरसात का पूरा का पूरा एक पीक टाइम होता है और प्लांटेशन के लिए भी बहुत एक आदर्श समय होता है वो, उस समय हम यहाँ बरगद के पेड़ यहाँ पर पौधे यहाँ पर हम लगाते हैं और वो एक पौधा एक बेटी के नाम से लगाते हैं और उसी बेटी का नाम उस ट्री गार्ड के ऊपर हम लिखते हैं, जिससे कि उस बेटी को और उस मतलब माँ बाप को ये एक भान होता है कि ये मेरा पेड़ है, ये मेरी बेटी का पेड़ है। और आप देख रहे हैं कि ये पौधों का जो संरक्षण हुआ है, जो एक वटवृक्ष के रूप में एक आगे की तरफ इनकी जो ग्रोथ देख रहे हैं, ये एक साझा प्रयास है। हम तो एक निमित्त मात्र एक प्रयास है कि हम इन पौधों को लगाने में अपना एक महत्वपूर्ण योगदान कर रहे हैं, लेकिन सही मायने में महाराज जी का बहुत अच्छा एक प्रयास है। लगातार इनमें एक टैंकर के माध्यम से पानी की सुव्यवस्थित सुनियोजित एक व्यवस्था, प्रॉपर हर पेड़ का देखरेख करना, संरक्षण करना, अगर कोई पेड़ किसी कारणवश उसको पोषण की कमी हो रही है, समय पर उसको निराई गुड़ाई करना, उसमें साथ में खाद बीज को डालना और साथ में पूरी सुरक्षा व्यवस्था का एक चक्र बनाने का काम यहाँ उदयनाथ धाम पर महाराज जी के द्वारा किया जा रहा है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा सर, और बाकी श्रोताओं को भी कहना चाहूँगा कि इस प्रकृति को बचाने के इस अनूठे अभियान आओ लौट चले गांव की ओर प्रकृति की ओर, इस कार्यक्रम में जो आज हम आप लोगों को प्रकाशित कर रहे हैं, मैं बताना चाहूँगा बेटी पानी पेड़ पर्यावरण संरक्षण की ये जो मुहिम, जिसको हमने बेटी और पर्यावरण के साथ पेड़ को जोड़ने का काम किया है, तो ये पूरा का पूरा जो मैकेनिज्म है, ये पूरी जो सोच थी, इसके पीछे हमारा मकसद यही है कि लोगों में अपनत्व की भावना जागृत हो, लोगों को लगे कि ये मेरा है, ये हमारा है। और जब वो बच्ची उस पेड़ को बढ़ता हुआ देखती है, वो अभिभावक जब उस पेड़ को जब बचपन से, जब बच्ची के जन्म से लगाया है और जैसे जैसे बच्ची बढ़ रही होती है उसी प्रकार वो वटवृक्ष भी बढ़ रहा होता है। और जब वो बच्ची धीरे धीरे बढ़ेगी, जब कभी महाराज जी के यहाँ पर आएगी और तो उसको लगेगा कि ये पेड़ मेरा है, तो उस पूरे परिवार को और उस पूरे आसपास के लोगों को लगेगा कि ये हमारा है।
लगाया।
तो उसी अपनत्व की भावना से हमने इस अभियान के साथ बेटी पानी पेड़ और पर्यावरण को जोड़ा है और साथ में लोगों को एक समायोजित तरीके से एक सामूहिक प्रयास के रूप में हम आगे का बढ़ाने का काम कर रहे हैं। तो मैं आप लोगों से भी आग्रह करूंगा, और मोहनलाल जी मैं बीच में आपको रोक कर ये बात मैंने बताया।
सर मैं भी आपको बीच में रोकना चाहूँगा, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी भी हूँ। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ सर, आपको ये जो प्रकृति को लेकर और जैसा कि आपने बताया कि बेटी पर्यावरण के बारे में, तो ये आइडिया आपको कब और कैसे आया?
सर बिल्कुल मैं बताना चाहूँगा कि आज से 10 साल पूर्व जब काम का जो स्ट्रेस रहता था पूरे साप्ताहिक, जब हम युवा जागृति संस्थान में डिजिटल टेक्नोलॉजी को हम बढ़ा रहे थे और हमारा मकसद था कि बानसूर को हम एक वैश्विक पटल पर एक नई पहचान दें। हमारा यहाँ का युवा आगे के अध्ययन के लिए बाहर जाता था, उसे शहरों में जाना पड़ता था, तो हमने प्रयास किया और अथक मेहनत की। उस समय 18 से 20 घंटे तक की लगातार मेहनत होती तो स्ट्रेस होता था। अचानक कभी संयोगवश में एक बार महाराज जी के यहाँ जुड़ा और यहाँ आने के बाद जब मैंने अपने आप को एक ऊर्जावान और एक इस तरीके से रिफ्रेशमेंट मैंने अपने आप को महसूस किया यहाँ आने के बाद में, हमारे मित्र बी एम से जो शर्मा जी हैं उनके माध्यम से हम पहली बार महाराज जी के यहाँ जुड़े और यहाँ आकर हमें भान हुआ कि वाकई में जो हम जीवन जी रहे हैं वो तो बिल्कुल एक तरीके से एक भागदौड़ भरी ज़िंदगी है, लेकिन सही मायने में जीवन तो प्रकृति के बीच में है। जब यहाँ आकर देखा पक्षियों की चहचहाट, एक तरीके से जीवन का वो भाव जो महाराज जी के चेहरे से और उनकी बातों से लगा, तो मन में ये लगा कि यार हमें भी प्रकृति के साथ जुड़ना चाहिए। और तब हमारे दिमाग में एक कल्पना आई कि क्यों ना हम इस जो मुहिम ने जो महाराज जी ने चलाई हुई है पौधारोपण की, उसमें हम बेटी को जोड़ें, प्रकृति को जोड़ें। और वहीं से हमारे दिमाग में एक भाव जागृत हुआ कि हम क्यों ना हमारी जड़ों से वापस जुड़ें, प्रकृति के साथ जुड़ें और उसी टैगलाइन के साथ हम सतत तरीके से जुड़े हुए हैं कि आओ लौट चले गाँव की ओर, प्रकृति की ओर। तो ये थीम हमने वहीं से ली थी सर।
सर, गांव वाणी स्टूडियो के दर्शकों को आप क्या ये बता पाएंगे, और आपको बताना ही होगा, बता पाएंगे क्या आप तक आपने कितने पौधे रोपण कर सकते हैं, मोटा मोटा आंकड़ा अगर आपको ध्यान हो तो?
सर मैं अगर सही मायने में बताना चाहूँ तो अब तक लगभग हमने तकरीबन आठ से नौ हज़ार पौधे हमने इन विगत दस वर्षों में लगाए हैं। और हमारी टीम का जो रियल जो डाटाबेस है, हर साल हमारी टीम उसकी मॉनिटरिंग करती है, तो तकरीबन सात हज़ार दो सौ के समथिंग पौधे ऐसे हैं जो कि जीवित हैं।
जीवित है।
और वो साल के अकॉर्डिंग अगर अपन देखें तो कुछ पौधे एक वटवृक्ष का रूप ले चुके हैं जिनकी हाइट 20 फुट तक भी पहुंची है। कुछ पौधे ऐसे हैं जो कि 15 से 10 फीट के बीच में हैं और कुछ पौधों की जो हाइट है वो 4 से और 5 फुट के बीच में है और वो रेगुलरली आगे की ओर बढ़ रहे हैं। और हमारा
जैसा कि आपने ये पौधा है जो आपके द्वारा रोपण किया गया है, तो ये जो पौधा आपने रोपण किया था उस दौरान इसकी हाइट कितनी रही होगी और ये कब किया था?
बिल्कुल बिल्कुल सर। सर अगर मैं बताऊं तो अपन मैं प्रैक्टिकल तरीके से बताऊं कि ये मैं जो पौधा जब लगाया गया था तो लास्ट ये हाइट थी, क्योंकि ये चार फुट का हम पहला जो जाल इसमें लगाते थे तो इसकी हाइट चार फुट थी और मात्र अगर इसकी टहनी का आकार देखें तो सिर्फ इतना था जो ये मोटाई आप देख रहे हैं।
जी। अच्छा जी सर। जी।
और आज अगर अपन देखें तो ये पौधा लगभग 12 से 13 फीट की ऊंचाई पे जा रहा है।
तेरह फुट का है। जी जी।
ये तीन साल पहले जब हमने पहला चरण यहाँ पर आरंभ किया था, उस चरण में ये पहली बार के चरण में मतलब यहाँ पर मतलब रोपित किया हुआ पौधा है, जो कि आप प्राकृतिक तरीके से किस तरीके से ग्रोथ कर रहा है वो पूरा का पूरा आप देख पा रहे हैं।
तो अमूमन इसी तरह के जो पेड़ हैं जिनकी उम्र 10 साल है वो इससे कई गुना आपको बड़े मिलेंगे, जिनकी उम्र अगले पिछले एक साल है वो थोड़ा आकार में कम मिलेंगे। तो ऐसे अलग-अलग तरीके से हमने तीन फेज में यहाँ अगर हम उदयनाथ जी की बात करें तो हमने 300 बरगद के पौधे यहाँ लगाए हैं। और एक चीज़ हमने और नई की है कि अभी हमें जो पौधे होते हैं बाहर नर्सरी से लेने पड़ते हैं।
नहीं सर, जैसे मैंने यहाँ विजिट किया और विजिट के दौरान देखा कि यहाँ पे ज़्यादातर जो पौधे हैं जो बरगद के लगाए हैं, तो इसके पीछे क्या कारण है?
बिल्कुल। देखो, बरगद जो है वो पौधा एक ऐसा है जो कई सैकड़ों वर्षों तक इसका जीवन चक्र होता है और ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा देता है।
जी जी जी। बरगद में आती है।
और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमने दूसरा हमारा जो अभियान है जिसमें हमने सोन चिड़िया मेरी बिटिया करके जो अभियान हमने चलाया है, उसमें हम सोन चिड़िया की संख्या जो तेज़ी से घट रही है, हमने ये देखा है, रिसर्च में भी पाया है और बहुत से संत और महात्माओं से भी ये चीज़ हमने मतलब कि सुनी है कि जो बरगद का जो पौधा होता है उसमें कई हजारों की संख्या में जो पक्षी हैं वो अपना आसरा लेते हैं। इसकी जो गोल होती है वो पक्षियों को खाने के लिए काम आती है, इसकी छाया घनी होती है, सघन होती है और इसकी जो उम्र है वो भी कई सैकड़ों वर्ष होती है। इसलिए हमने इस पौधे को चुना। और धार्मिक जो स्थल होते हैं, क्योंकि हमारी धार्मिक आस्था में भी बरगद के पेड़ को, पीपल के पेड़ को काफ़ी पवित्र माना गया है, तो इन सब चीज़ों को समायोजित करते हुए हमने ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ बरगद के लगाने का प्लान किया है सर।
सर, आप GaonVani स्टूडियो के दर्शकों को ये भी बताइए कि कौन-कौन से पौधे लगाने चाहिए और कौन से नहीं लगाने चाहिए। कई बार क्या है कि हम जैसे लोगों को पता नहीं रहता है कि कौन सा पौधा जल्दी ग्रोथ करता है और कौन सा नहीं करता है, तो ये भी बताएं ज़रा।
बिल्कुल सर, अगर हम प्रकृति के अनुसार बात करें अगर पौधे लगाने की, तो हम ज़्यादातर संख्या में हमारे दर्शकों को यही बताना चाहेंगे कि अगर आप अपने घर में, क्योंकि पीपल के और बरगद के पौधे को अक्सर लोग घर में नहीं लगाते क्योंकि वो धार्मिक स्थल पे लगाने वाला पौधा होता है। अगर आप प्लांटेशन किसी सार्वजनिक और धार्मिक स्थल पे कर रहे हैं और वहाँ जगह की काफ़ी पर्याप्तता है तो आपको पीपल और बरगद के पौधे ज़्यादा से ज़्यादा लगाने चाहिए। अगर आप घर की बात कर रहे हैं तो हम औषधि के आधार पर पौधों की बात करें, नीम हमें लगाना चाहिए।
जी सर।
दूसरा, हम नीम की अगर बात करें उस दूसरे पौधे की, तो हमें जामुन का पौधा हमें लगाना चाहिए।
जी।
साथ में अगर हम अगले बात करें तो हमारे आसपास में आप देख रहे होंगे शीशम का जो पौधा है, या फिर हमारे यहाँ बील पत्र, क्योंकि एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग ऐसे पौधे जो अच्छे से ग्रोथ होते हैं। और सहसूत का जो पौधा है वो बहुत कम समय में बहुत तेज़ी से ग्रोथ करता है। और हमारे यहाँ सोन चिड़िया और बाकी जो छोटे पक्षी होते हैं वो सहसूत को खाकर काफ़ी अच्छा उनको स्वादिष्ट भी लगता है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि हमारे आसपास के एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ सात आठ प्रकार के पौधे ऐसे हैं जो तेज़ी से ग्रोथ करते हैं और उन्हें हम आसानी से लगा सकते हैं। अगर आप औषधि के रूप में बात कर रहे हैं तो नीम का बहुत बड़ा महत्व है। उसी प्रकार अगर आप छाया के बात कर रहे हैं तो पीपल हुआ, बरगद हुआ, सहसूत का हुआ, जामुन का पौधा हुआ, उनको आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लगा सकते हैं। तो उससे ताल के वृक्ष भी हमारे यहाँ, कदम के वृक्ष भी खूब लगाए जा रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छे मात्रा में और लंबे समय तक चलते हैं सर।
सर, जैसे आपने अभी सोन चिड़िया पक्षी के बारे में जिक्र किया, मैं ये जानना चाहूँगा, आपने और हमने घरों में देखा होगा कि पहले बहुतायत मात्रा में गोरिया जो पक्षी होता था वो बहुत होता, लेकिन आज वो दिखाई नहीं देता है, गिद्ध दिखाई नहीं देता है, चील दिखाई नहीं देता है। ये धीरे धीरे बहुत सी ऐसी पक्षियों की प्रजातियाँ जो विलुप्त होती जा रही हैं, तो इनको बचाने के लिए ऐसा क्या प्रयास किया जाए कि ये और ये जो पक्षी हैं जो विलुप्त हो रहे हैं, ये प्रकृति के लिए कहीं ना कहीं बहुत ही महत्वपूर्ण रखते हैं और इनका रहना बहुत ज़रूरी है, तो इनके बारे में भी गांव वाणी स्टूडियो के दर्शकों को बताइए आप।
बिल्कुल सर, मैं बताना चाहूँगा कि ये जो पर्यावरण का जो इकोसिस्टम है, इसको बनाए रखने के लिए हर जीव और जंतु का एक अपना महत्व होता है, चाहे वो मानव हो, चाहे वो पक्षी हो या जीव या जंतु हो। अगर ये पारिस्थितिकी जो तंत्र होता है, इसमें हर व्यक्ति का अपना एक महत्व होता है और अगर हम इसमें इसी श्रृंखला में अगर किसी एक को काट देते हैं तो जो हमारा स्ट्रक्चर है वो कहीं ना कहीं अनबैलेंस होता है। और आज आप देख रहे हैं कि कई बार आप देखते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण कभी अचानक बहुत तेज़ी से मौसम में परिवर्तन होते हैं, बहुत तेज़ी से गर्मी बढ़ रही है, कभी बरसात बिन मौसम आ रही है। उसका कहीं ना कहीं कारण हमारा जो ये इकोसिस्टम है उसकी कोई ना कोई कड़ी को हमने अनडिस्टर्ब किया है, इसी वजह से ऐसी परिस्थितियाँ धीरे धीरे हमें भान हो रही हैं। अगर समय रहते हुए हमने इस पारिस्थितिकी तंत्र को नहीं बनाया तो आने वाले जो वर्ष होंगे वो हमारी आने वाली जो प्रजातियां हैं, आने वाले जो हमारी पीढ़ियां हैं, उनके लिए काफ़ी जोखिम भरे होंगे। क्योंकि आप देख रहे हो कि टेम्परेचर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, अचानक कई बार बिन मौसम ही बिल्कुल बरसात हो जाती है, मौसम में परिवर्तन आ जाता है। अब मैं बात करूंगा कि जीव जंतु और पक्षियों की बात कर रहे हैं। हम देख रहे हैं कि पहले हमारे आसपास में बहुत सारे गिद्ध हमें देखने को मिलते थे, लेकिन उसका एक साइंटिफिक एक रीजन जो आ, मैंने समझा और एक अनुसंधान में मैंने पढ़ा कि हमारे यहाँ जब गाय भैंस जब दूध दे रही होती है और कई बार वो करती है लातना, जो हमारी गांव की भाषा में होता है, कभी जैसे उसका जो बछड़ा या उसका जो बच्चा होता है वो कभी समय से पहले मर जाता है तो उसको दूध निकालने में हमें दिक्कत आती है।
जी जी जी। जी।
लोग क्या करते हैं, मेडिकल से एक इंजेक्शन लिया और उसको पशु के लगा देते हैं, जिससे कि वो उसके ओरी में दूध निकलने लगता है और वो व्यक्ति अपने स्वार्थ की वजह से उसको यूटिलाइज कर रहा है। लेकिन उसका जो सेकंड पहलू देखा कि जब वो पशु मर जाता है और उसको बाहर खुले में डाल दिया जाता है तो जो पक्षी होते थे, गिद्ध हुआ या फिर और कोई जो जानवर होते थे, उसको खाते थे, उसका भोजन के रूप वो भोजन था उनका, और उस भोजन की वजह से जब वो उसको सेवन करते थे तो वो जो इंजेक्शन उस पशु को दिया जाता था उसका जो इफेक्ट उसके मांस में था, और उस मांस को खाने के बाद जब वो उस गिद्ध उस खाने को खाते थे तो उसके कारण उनकी उसका जो प्रभाव उसके भोजन के रूप में उस जीव के अंदर जाता था।
वो अपना भोजन भोजन उनका भोजन था उनका वो। हाँ कहीं ना कहीं उसका वो प्रभाव आता था उसका।
धीरे धीरे सने सने ये चीज़ हमने देखी कि पहले बहुत से जानवर खुले में पटक दिए जाते थे तो हमें आकाश में भी दिखता था और जहाँ गिद्ध का झुंड दिखता था हमें महसूस होता था कि कहीं ना कोई जानवर का शिकार हुआ है या फिर कोई जानवर वहाँ पर मरा हुआ पड़ा है।
बिल्कुल।
लेकिन आज हम दूर दूर तक देखते हैं, हमारी आँखें जितनी दूर तक देखती हैं हमारी ओझल हो जाती है, लेकिन कहीं भी हमें गिद्ध या इस प्रकार की प्रजाति के हमें पक्षी नज़र नहीं आते हैं। उसका कारण कहीं ना कहीं हाँ मनुष्य ने अपने स्वार्थ की वसीभूत आकर और इस इकोसिस्टम में कुछ जो परिवर्तन किए हैं, जो बदलाव किए हैं, उसका खामियाजा हमें धीरे धीरे महसूस हो रहा है। समय रहते हुए हमने प्रकृति का संरक्षण नहीं किया तो बहुत भयावह परिस्थिति मानव प्रजाति के सामने आने वाले समय में आ सकती है। इसीलिए सर हम अपने इस गांव वाणी स्टूडियो के माध्यम से यही कहना चाहेंगे दर्शकों को कि प्रकृति के साथ जुड़ें, वापस अपनी जड़ों से जुड़ें, क्योंकि हमने देखा कि जब हमारे दादाजी या हमारे परदादा जी को हम जब सुनते थे तो उन्होंने पानी को नदियों में बहते हुए देखा, लेकिन जब हम अपने पापा जी तक अगर हम बात करते हैं तो हमारे पिताजी ने पानी को कुओं में देखा, लेकिन अगर मैं अपनी बात और आपकी बात करूँ तो हमने पानी को नल में देखा है। और अभी जस्ट हमारे जो बच्चे आए हैं उन्होंने पानी को पानी की बोतल तक देख लिया और वो भी पानी बिकने लग गया।
बिकने लगा है।
और आप सोच रहे हैं कि जहां पानी बिल्कुल नदियों में बहता था और एकदम स्वच्छंद तरीके से था,
हाँ आज आज तो नदियों का एक तरह से गला ही सूख गया।
बिल्कुल। और ये इकोसिस्टम में जो तेज़ी से परिवर्तन आ रहे हैं, समय रहते अगर हमने इसको नहीं आ, कहते हैं ना कि अगर प्रकृति के चक्र को हम बनाए नहीं रखेंगे तो ये कहीं ना कहीं अनबैलेंस होगा, तो उसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ेगा। आपने देखा कि कोरोना जैसी वैश्विक महामारी ने आ, इंसान को वापस अपने जड़ों से जुड़ने का एक रास्ता दिखाया। जिन लोगों ने उस परिस्थिति में अपने आप को फाइट करते हुए पाया और लोग वापस जड़ों से जुड़े हैं, लोग शहरों से गाँवों की तरफ आए हैं। हमने परिवर्तन भी देखे हैं सर, लोगों ने अपनी बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल जो कंपनियां थी, जो शहरों में रहते थे, लेकिन जब वो वापस गाँव में आए कोविड भरी सिचुएशन में, तो उन्होंने अपने गाँव में वापस अपने परंपरागत तरीके से जीवन को जीना आरंभ किया है। सर मेरे बहुत से फ्रेंड्स हैं जो अच्छी लेवल की मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब कर रहे थे, लेकिन जब वैश्विक महामारी आई तो लोग जब गाड़ियां ज़िंदगी थम सी गई थी तो उनके रोज़गार भी छिन से चले गए थे। तो उन्होंने वापस अब गांव में आए, इनोवेशन किया और उन्होंने वर्मी कंपोस्ट बनाना स्टार्ट किया। लोगों ने नए तरीके की जो नई पद्धति उन्होंने पढ़ी थी, नई आधुनिक तरीके से वो एग्रीकल्चर में जुड़ने लगे। और हमने देखा है कि लोगों ने बगीचे लगाना स्टार्ट किया, लोगों ने जो खेत की जो डोल थी उसके ऊपर ऐसे फलदार पेड़ लगाना स्टार्ट किया है। आज आपने भी अब बताया था सुबह कि आपके अंकल जी जब आर्मी से रिटायर्ड होके आए तो उनका भी एक जीवन जीने का एक अलग नज़रिया ही बनने लगा। तो सर ऐसे प्रकृति प्रेमियों की आज ज़रूरत है। इस प्रकृति को संरक्षण एक व्यक्ति से नहीं होगा, एक साझे प्रयास से होगा। मिलकर हम जब इस अभियान को आगे बढ़ाएंगे तो निश्चित रूप से एक बदलाव आएगा। और ये प्रकृति जिसे हमने अपने पूर्वजों से, अपने पुरखों से यहाँ तक पाया है, तो हमें भी इस प्रकृति के संरक्षण करने की ज़रूरत है। जिस प्रकार इस पेड़ को आप देख रहे हैं कि ये अगर इसके ट्री गार्ड नहीं होता तो ये पेड़ इस तरह संरक्षित नहीं होता।
नहीं होता।
इसी प्रकार इस प्रकृति को संरक्षित करने के लिए हम लोगों को हाथ से हाथ बनाकर जोड़कर एक ट्री गार्ड का रूप लेना होगा, तभी जाके प्रकृति का हम संरक्षण कर पाएंगे सर। क्योंकि बात कहने मात्र से परिवर्तन नहीं होगा, परिवर्तन के लिए हमें सतत ज़मीनी स्तर से जुड़ना पड़ेगा, तभी जाके परिवर्तन आ पाएंगे। तो मैं तो यही कहना चाहूँगा सर अपने इस मंच के माध्यम से।
बहुत बहुत धन्यवाद। गांव वाणी स्टूडियो में आज हमारे साथ थे युवा जागृति संस्थान के निर्देशक गोकुलचंद सैनी जी, जिन्होंने प्रकृति, पक्षी, पर्यावरण और बेटी के बारे में हमको इतनी जानकारियाँ प्रदान की जिनसे हम कहीं ना कहीं अधूरे थे, और आगे भी इसी तरह हमारे को जानकारी प्रदान करते रहेंगे। आप सभी इसी तरह हमारे से जुड़े रहिए। धन्यवाद।
धन्यवाद सर।